फूलन देवी के हत्यारे शियर सिंग राणा खुले कर की गई टिपणी के बाद चर्चाओं में आये कॉंग्रिस नीता अरजुनारे लिए एक बार पिर सामंतवादी विवस्था पर निशान असादा है अरजुनारे ने कहा कि शिवरात सरकार में पिछणों दलितों के सम्मान की बाद करना अपराध हो गया है अरजुनारे ने कहा कि आदिवासी वो लोग हैं जिन्नोंने महराना प्रताप के साथ मिलकर अखबर के ขलाफ यो दिलड़ा था आज सिवराज सरकार में पिछडों दलितों और आधिवासियों के सम्मान की बात करना अपराजसा हुगया है फिर चाहे वो स्वर्गी भूलन देवी जी के सम्मान की बात हो या फिर नेमाओर में हमारी जिन आधिवासी बेटियों की हत्या हुई उससे पहले उनके साथ जो बलातकार हुआ उनको न्याय दिलाने की ही क्यों ना बात हो जब जब हमारे कमेरे वर्ग ने कमेरे वर्ग की बेटियों के सम्मान की बात की उन्हें न्याय दिलाने की बात की तब तब हमें सामन्त वाधी संग्यों के द्वारा हिंदू विरोधी करार दे दिया गया जबकि हम वो लोग हैं जिन्होंने महराणा प्रताप के साथ मिलकर unhappy के खिलाब युद्द लड़ा था और उसमें अगबर के साथ तमाम राजे रजवाडे मिलकर महराना प्रताप को हराने के साजी से रच रहे थे लेकिन भील आदिवासी और पिछड़े समाज के लोग महराना प्रताप के साथ मिलकर युद्दलड रहे थे अगर महरना प्रताप के लोगों के साथ अगर उनकी बेटियों के साथ अगर आज अन्याय होगा तो हम न्याय के लिए आवाज उठाएंगे फिर चाहे हमें कितना ही कोई को चलने का प्रियास करें लेकिन हम दबने वाले नहीं है EMS TV के लिए राम पवार की रिपोर्ट